अगर लाइट चली जाती है तो बहुत लोगों के घर में इन्वर्टर नहीं होता है, तो वो डीसी फ़ैन यूज करते हैं। और जो डीसी फ़ैन होता है वो एक स्पीड में बहुत ज़्यादा तेज़ स्पीड में चलता है, तो उसको अपने इच्छा अनुसार तेज़ धीमा नहीं कर पाते हैं। तो उसके लिए हमने बनाया है ये dimmer. इसकी मदद से हम मोटर को जिस स्पीड में चाहें चला सकते हैं, यानी कि धीमा चाहें तो धीमा, तेज़ चाहें तो तेज़। तो चलिए इसको हम बनाना शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए हमें चाहिए कुछ पीवीसी पाइप के टुकड़े, जिसको हमने गर्म करके इस शेप में बना लिया है। तो इस साइज़ का हमें चाहिए दो पीवीसी सीट, जिसकी लंबाई साढ़े पाँच सेंटीमीटर और चौड़ाई साढ़े चार सेंटीमीटर है। दो सीट और लेंगे जिसकी लंबाई साढ़े नौ सेंटीमीटर और चौड़ाई साढ़े पाँच सेंटीमीटर है। और यहाँ पर आप जो दो सीट देख रहे हैं इसमें कुछ होल हैं, जिसमें कि हम कंपोनेंट लगाएंगे, आगे आगे बताएंगे जो लगाएंगे। तो हम फिलहाल इसकी हम लंबाई देख लेते हैं साढ़े दस सेंटीमीटर, चौड़ाई साढ़े चार सेंटीमीटर। अब इसको हम इस तरह से चिपका लेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं। और इसको चिपकाने के बाद हम इस होल वाले सीट को इस तरह से दोनों तरफ हम लगाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम एक सीट को लगाते हैं और उसको लगा लेने के बाद इसमें हम कुछ कंपोनेंट्स लगाएंगे। तो यहाँ पर जो है dimmer के लिए है और ये जो दो है आउटपुट के लिए हैं और यहाँ से भी हम आउटपुट लेंगे। तो ये आप देख सकते हैं ये dimmer है, हमने पुराने स्प्रे मशीन से निकाला था, ख़राब हो चुका था, बाद में इसको रिपेयर करके यूज में ले लिया। इसमें तीन वायर होते हैं, इसका कनेक्शन हम बाद में समझेंगे। सबसे पहले इसको हम इसमें फिक्स कर लेते हैं और उसके बाद से नट की मदद से इसको हम कस लेंगे। उसके बाद से हम अगला कंपोनेंट लगाएंगे। तो ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये है आरसीए फीमेल कनेक्टर, जिसको मैंने पुराने सेटअप बॉक्स से निकाला है जो कि ख़राब हो चुका था। इसको हम यहाँ पर लगा लेंगे और इसको फिक्स कर लेंगे। और उसके बाद से ऊपर इसके हम एक कैप लगाकर मार्क कर लेंगे, जिससे कि बाद में अगर रिपेयर करना हो तो खोलने में प्रॉब्लम ना हो। तो जैसा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं इस तरह से हम लगा लेंगे। और इसको हम बंद कर देंगे और जैसे ही पीछे की तरफ दबाएंगे हमारा बॉक्स ओपन हो जाएगा, जिससे कि क्या हो रिपेयर करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। अब चलिए हम बगल वाले सीट को भी लगा लेते हैं, इसमें भी हम कुछ कंपोनेंट्स लगाएंगे, आगे हम दिखाएंगे। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि ये है स्पीकर आउटपुट का कनेक्टर जो है, इसको भी हमने सेटअप बॉक्स से ही निकाला था। और यहाँ पर आप देखेंगे एक डीसी सॉकेट है जिसका वायर टूट गया था, तो हमने कट करके यहाँ से वायर निकाल लिया है, जो कि ये पॉजिटिव है निगेटिव है।
इसको भी हम लगाएंगे। क्या होगा कि अगर हम चार्जर से पावर सप्लाई लेंगे इनपुट तो भी दिक्कत नहीं होगा, और हम डायरेक्ट किसी वायर से अगर लेते हैं तो इसके लिए स्पीकर आउटपुट वाले से ले सकते हैं, जिससे कि हमें प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमें बैटरी से डायरेक्ट पावर सप्लाई लेना होता है और जिसको हम वायर की मदद से ही कनेक्ट करते हैं, हमारे पास डीसी सॉकेट का मेल केबल नहीं होता है। तो यहाँ पर दोनों ऑप्शन है, मेल केबल हो, अगर 12 वोल्ट डीसी मेल कनेक्टर हो तो उससे भी हम इनपुट ले सकते हैं, और वायर हो तो डायरेक्ट हम वायर से भी कनेक्ट करके इनपुट ले सकते हैं। और जो रेड वाला यहाँ पर देख रहे हैं ये पॉजिटिव है, ब्लैक वाला निगेटिव हम लेंगे, जिससे कि आसानी हो समझने में। और यहाँ पर आउटपुट भी दे सकते हैं आप। यहाँ पर दो पिन इसलिए लगाया है क्योंकि ऊपर से हम पॉजिटिव ले लेंगे, नीचे निगेटिव। और यहाँ से एक वायर निकालेंगे जिसको हम इस चिमटी की मदद से कनेक्ट कर लेंगे, जिससे कि आउटपुट लेने में भी प्रॉब्लम ना हो। अब बारी आती है कनेक्शन की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं dimmer में जो है तीन वायर है, एक रेड, एक ब्लू, एक ब्लैक। सबसे पहले हम रेड वायर को कनेक्ट करेंगे। सबसे पहले रेड वायर को इस डीसी सॉकेट के पॉजिटिव से कनेक्ट करेंगे और यहाँ पर जो स्पीकर कनेक्टर है इसके रेड वाले पिन से कनेक्ट करेंगे और उसके बाद से इस वायर को हम इस आउटपुट में लाएंगे, रेड वाले पॉइंट से कनेक्ट करेंगे और यहाँ से जो वायर निकालेंगे उसके भी रेड वाले पॉइंट से कनेक्ट करेंगे। यानी कि जो रेड वाला वायर है इसको हम डायरेक्ट पॉजिटिव सप्लाई इनपुट में भी देंगे, आउटपुट में। तो चलिए हम कनेक्ट करते हैं, दिखाते भी हैं आपको किस तरह होगा। तो यहाँ पर हमने स्पीकर के रेड वाले पिन से कनेक्ट कर लिया है और डीसी सॉकेट के भी पॉजिटिव वाले पॉइंट से कनेक्ट कर लिया है। अब यहाँ पर हम इस आउटपुट वाले पिन के पॉजिटिव से कनेक्ट कर लेंगे और इसके ऊपर यहाँ पर देखिए दो केबल इसमें लग जाता है, तो एक निगेटिव में भी यूज करेंगे, वो बाद में बताएंगे आपको। सबसे पहले हम पॉजिटिव वाले पॉइंट को कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ से हम एक ब्लू वायर लेकर पॉजिटिव वाले पॉइंट को डीसी सॉकेट के पॉजिटिव से कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद अब बारी आती है निगेटिव पॉइंट को कनेक्ट करने की। यहाँ पर स्पीकर कनेक्टर का जो निगेटिव पॉइंट है यहाँ पर निगेटिव वायर को कनेक्ट करेंगे और डीसी सॉकेट के निगेटिव पॉइंट से कनेक्ट करेंगे। तो चलिए इसको हम कनेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद से बचा हमारा एक वायर ब्लू वायर। अब इसको हम इससे निगेटिव नीचे जो देख रहे हैं इससे निगेटिव वाले पॉइंट के लिए कनेक्ट करेंगे। और यहाँ पर आप जो वायर देख रहे हैं इसमें दो पिन होता है, एक अंदर वाला एक बाहर वाला। तो हम अंदर को तो पॉजिटिव सप्लाई दे दिए हैं, लेकिन बाहर हम निगेटिव दे देंगे तो हमारा एक ही आरसीए केबल से काम चल जाएगा। ज़रूरत के अनुसार हमारे पास अगर एक ही आरसीए केबल हो तो उससे ही हम आउटपुट ले सकते हैं, अगर उसमें दो वायर है तो। तो सबसे पहले हम नीचे निगेटिव वायर को कनेक्ट कर लेते हैं और वहाँ से एक वायर जोड़कर हम ऊपर निगेटिव में भी कनेक्ट कर लेंगे।
और उसके बाद से जो वायर हम चिमटी में कनेक्ट करेंगे, यहाँ से पॉजिटिव निगेटिव लेकर बाहर निकाल लेते हैं। और सब कुछ करने के बाद हम यहाँ पर ग्लूगन लगा देंगे ताकि आपस में कोई भी शॉर्ट सर्किट ना हो वायर। और लगाने के बाद से हमारा डिवाइस तैयार हो चुका है। अब जो बाहर की तरफ निकला हुआ है पीवीसी सीट, उसको हम इस सैंड पेपर से घिसकर बराबर कर लेंगे। उसके बाद से इसको हम पेंट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसको पेंट भी कर लिया है। और जैसे यहाँ पर पीछे दबाएंगे ये ओपन हो जाएगा। अब चलिए इसमें हम पावर सप्लाई देते हैं। उसके बाद से इस मोटर को चेक करके हम दिखाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका स्पीड हम कंट्रोल कर रहे हैं, आराम से कंट्रोल हो जा रहा है।